इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Seizfire LV 500 Tablet एक मिर्गी रोधी दवा है जिसका इस्तेमाल मिर्गी में दौरे यानी कि फिट बैठता है के इलाज के लिए किया जाता है। इसका उपयोग अकेले या अन्य दवाओं के साथ किया जा सकता है। जब तक आप इसे लेना जारी रखते हैं तब तक यह दौरे को रोकने में मदद करता है। Seizfire LV 500 Tablet मस्तिष्क में असामान्य विद्युतीय गतिविधि को कम करता है। आप इसे भोजन के साथ या बिना ले सकते हैं, लेकिन अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इसे प्रत्येक दिन एक ही समय पर लेने का प्रयास करें। खुराक आपकी स्थिति पर निर्भर करेगा और आप दवा के प्रति कैसे प्रतिक्रिया करते हैं। आपका डॉक्टर आपको सही खुराक की सलाह देगा। इसे आमतौर पर दीर्घकालिक उपचार के रूप में सलाह दी जाती है। आपको इसे तब तक लेना जारी रखना चाहिए जब तक कि आपके डॉक्टर ने आपको बताया हो, भले ही आप ठीक महसूस करें। यदि आप खुराक लेना बंद कर देते हैं या चूक जाते हैं तो आपके दौरे और भी खराब हो सकते हैं। इस दवा के कुछ सामान्य Side effects में चक्कर आना, सिरदर्द, संक्रमण, जलन, नाक बंद यानी कि भरी हुई नाक, नींद आना, व्यवहार में बदलाव, आक्रामक व्यवहार और भूख में कमी शामिल हैं। साइड इफ़ेक्ट पहले कुछ हफ्तों के दौरान अधिक सामान्य होते हैं और आमतौर पर कम हो जाते हैं क्योंकि आपके शरीर को दवा की आदत हो जाती है। इनमें से अधिकांश दुष्प्रभावों को चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन उनमें से कुछ गंभीर हो सकते हैं। इस दवा के साथ इलाज किए जा रहे लोगों की एक छोटी संख्या में खुद को नुकसान पहुंचाने या मारने का विचार आया है। यदि आपका मूड बदतर के लिए बदलता है तो अपने डॉक्टर से संपर्क करें। इसे लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको गुर्दे की समस्या, अवसाद या आत्महत्या के विचार हैं, और यदि आप गर्भवती हैं, गर्भवती होने की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं। आपका डॉक्टर इस दवा को लेते समय आपके गुर्दा की कार्यप्रणाली की निगरानी के लिए नियमित रक्त परीक्षण का सुझाव दे सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।